वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तो 2020 टेस्स सीरीज में अगर अभी तक आपने भाग नहीं लिया है जो बिलकुल फिरी होती है ना दोस्तो सपता है में दो दिन होती है एक तो रविबार और गुरुबार को दो दिन होती है इस 2020 टेस्स सीरीज में आप भाग ले सकते हैं औ तो और जिन भी साथ क्योंको कोर्स में एड़ीसल लेना है दोस्तों अभी निचोड किलास से चल नहीं है हिंदी साहित का एक कोर्स मात्र 1099 में आप इसमें एड़ीसल ले सकते हैं जिसमें आपको टेस्ट भी मिलेंगे बहुत सारे टिर्की वीडियो और TGT PGT तो फिस पेशल ने चोड किलास वो भी आपको यहां पर मिल ले बाली है ठीक है और self study classes एब आपको डाउलोड कर लेना है और एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर देना है तो हमारे जितने भी साती हैं जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है और जिनको भी एडवीसल लेना है वो आज ही नीचे नमबर चल लए हैं दोस्तो इन नमबरों से संपर कर सकते हैं आपको करना क्या है दोस्तो आपको करना है इस Self Study Classes अप प्ले स्टोर में जाईए इस Self प्ले से लेना है वो पैड़ कोर्स में दोस्तो एडवीसल ले सकते हैं गुरूप डिसकस्टन बहुत सारी ऐसी चीजें जिन पर दोस्तो आप यहां पर अध्यन कर सकते हैं बहुत अच्छे से ठीक है चलिए तो आज का एस S.N. स्टार्ट करते हैं आपको बताना है मलक मुह मुहमाद जाइसी का प्रिसिद्ध प्रबंद कावब है और उस प्रबंद कावब का आपको नाम बताना है उस प्रबंद कावब का क्या नाम है मिरगाबती पदमाबत मधू मालती या पर दोस्तो परमाल रासो के चार विकल्प में बताएं क्या हो जाएगा आपका राइट अंसर मलेक मुहम्मद जैसी के प्रसिद्ध प्रबंद काब्ब का नाम क्या है प्रिथम प्रमाने के बड़ा महा काब्ब जो माना जाता है दोस्तों वो माना जाता है कौनसा माना जाता है उत्तर आपका राइट अंसर है दोस्तों पदमाबत कौनसा माना जाता है पदमाबत य प्रवंद काब्व की बात आई है तो आपका टू नंबर जो है वो बिलकूर शाही है ठीक है पर पदमाबत है यहां पर आपको बताना है दोस्तों पदमाबत संतावन खंड है और दो भागों में प्रकासित माना जाता है अंगला कोस्चन है सूपी मुक्ता काब्व का प्रतम रचनाकार आपको बताना है दोस्तों एक कोस्चन गलत है अंगला कोस्चन देखो जाइसी के स्रंगार में मानसिक पक्ष प्रधान है सारीरिक पक्ष दोस्तों गोड है एक अतन किस आलोचनाकार का है जाइसी के स्रंगार में मानसिक पक्ष प्रधान है सारीरिक पक्ष जाइसी का सभी लोग बताएंगे कि जाइसी के इस रंगार में मानसिक पक्ष प्रधान है सारी रिक पक्ष गॉणड है ये कतन किसका है ये कतन बताईए प्रश्ण किरमांग 386 386 का आंसर आपको चैन करना है राइट आंसर क्या हो जाएगा ये कथन किसका है कथन बताना है शबी लोग एक बार वीडियो को लाइक जरू कर दें ये कथन है दोस्तो रामचंद्र सुकल का जाइसी किस रंगार में मानसिक पक्ष प्रधान है और साइर एक पक्ष कैसा है गौण है तो ये आपको पता होगा कि ये रामचंद्र सुकली जी का कथन है अंगला क्वेश्चन देको आदिकाल में किस कभी ने अब हट भासा में रचना की है किस कभी ने अब हट भासा में रचना की है जल्दी से बताए किस कभी ने अब हट भासा में रचना की है, इसका उत्तर आपा आना चाहिए जल्दी जल्दी बताओ और सभी लोगों ने आंसर बता रहे हैं सभी लोग लगाता है बहुत बड़ी आंसर आया है आंसर आपने बताया कि सर आदी काल में किस कभी ने पूछा गया आप से कि अब हट में रचना की है तो अब हट में दोस्तों अब्दुल रह्मान अब्दुल रह्मान यानि कि आपका टू नम्मर जो है वो बिलकुर शही है इन्होंने अब हट में रचना की है दोस्तों अब्दुल रह्मान ठीक है इनकी रचना इनका खंड काब एक आपने पढ़ा है दोस्तों संदेश रासक पढ़ा है ना अब्दुर्रह्मान का है ना बहुत बढ़िया अंगला कोश्चन देख लेते हैं हिंदी का प्रिथा महाकाब कौन सा है सरल कोश्चन हिंदी के प्रिथा महाकाब और प्रिथा महाकाब आपको बताना होता है हिंदी का प्रिथा महाका कौन्शा है कमेंट में लिखना है लाइक करना है अपने मित्रों तक सेयर करती रहें हिंदी का प्रतम महाकाब कौन्शा है इसका उत्तर आपको बताने है प्रत्वीराज विजय रामचरित मानस प्रत्विराज रासो या फिर पदमावत बताएं हिंदी का प्रत्व महाकाब कौन सा है और सभी लोगों ने बताया इसर प्रत्विराज रासो यानि की तीन नमर चंद वर्दाई इसके रचनाकार है बहुत बड़ी आंसर अंगला क्वेश्चन है देसल बैना सबजन मिठा एक अतन किसका है पंक्ती किसकी है देसल बैना सबजन मिठा एक पंक्ती किसकी मानी जाती है अब भ्यास करना है जितना जादा अब भ्यास आपसे बनता है उतना जादा अब भ्यास करिए देशिल बैना सबजन मिठा ये पंक्ती किसकी मानी जाती है और अच्छा क्वेस्चन आया है पुरी सर ये जो पंक्ती है देशिल बैना सबजन मिठा ये पंक्ती किसकी है बिध्यापती किसकी है बिध्यापती की यानि कि आपका चार नम्मर जो है बिध्यापती के बारे में स की मेतली भासा में है दोस्तों इनकी पदावली विद्यापती की है ना इस अब जन मिठा सभी को पता है आदिकाली नसाहित में बीर रसकी रचनाओं में किस बहासा का प्रियोग किया गया है बीर रसकी रचनाओं में किस बहासा का प्रियोग किया गया पिंगल का डिंगल का बुंदेडी या फिर प्राकृत का, आदी कालीन साहित में, बीरस की कविताओं में, बीरस की रचनाओं में, किस भासा का प्रयोग किया गया है, यह आपको बताना है, प्रश्न किरमांग 390, और 390 में आपका उत्तर सभी ने बताया है, कि सर वो किया है डिंगल भासा का, कौन इन्होंने आंसर बताया, उनका अंसर बिल्कुश सही है, उपदेश रसाइन के रचेता कौन है, उपदेश रसाइन रास, इसके रचेता कौन माने जाते हैं, दोस्तों, जिन दत्त सूरी, जिन धर्म सूरी, शाली बद्र सूरी, या पिर धनपाल, उपदेश रसाइन रास क ता कौन है अच्छा क्वेश्चन है शबी लोग बताएं और आपका राइट अंसर है अंसर चला जाता है दोस्तो जिन दत्य सूरी जिन दत्य सूरी यानि कि आपका जो एक नमबर है जिन दत्य सूरी वो बिलकुर शही अंसर है ये नमबर आपका राइट अंसर है अंगला चंदे को कशने के साथ राधा की महानता किस संप्रदाई की बिसेस्ता है दोस्तों कशने के साथ राधा की महानता राधा की महानता किस संप्रदाई की बिसेस्ता है स्री संप्रदाई की रुद्र संप्रदाई की ब्रह्म संप्रदाई की या पिर सनकादी संप्रदाई की कशन के साथ राधा की महानता किस संप्रदाय की बिसेस्ता मानी जाती है यह प्रश्ण किरमांग 392 आप से पूछ रहा है आपको उत्तर बताना है जब लोग बताएंगे और जिन भी सातियों ने दोस्तों क्या नहीं किया है क्या नहीं किया है दोस्तों जिन भी सातियों ने अभी अग वीडियो को लाइक नहीं किया है वो लाइक जरूर कर देंगे ठीक है हाँ तब आपका राइट अंसर यहाँ पर हो जाता है दोस्तों सनकादी संप्रदाए और आपका जो उत्तर है चार नंबर वो बिल्कुल शाहिए दी नंबर आपका राइट अंसर है ओम जय जगदी सहरे की आरती की रचना किसने की बताईए ओम जय जगदी सहरे इस आरती की रचना बताना है किसने की दोस्तों एक वस्चन पूछा गया है कई बार है ना प्रश्ट किरमांग 393 का आंसर बताना है अपन को ओम जय जगदी सहरे की आरती की रचना किसने की है तब आपका बिलकुछ सही आंसर आरा है बुलिसर बो की है किसने स्रद्दा राम फिल्लोरी ने यानि आपका जो ये नमबर है वो बिलकुछ सही है है ना ओम जय जगदी सहरे की आरती अनामी का काब किसके दोरा रचित है अनामी का काब किसके दोरा रचित है निराला अगे धूमिल या फिर सुमन बताएं निराला काब किनके दोरा रचित माना जाता है सभी लोग वीडियो को लाइक जरू कर देंगे एक बार ठीक है गीता देवी जी आकास जी अनामी का काब किसके दोरा रचित माना जाता है अच्छा क्वेस्चन है अनामी का काब आपसे पूछा गया है और आपका right answer हो जाता है दोस्तों क्या यह है निराला निराला यानि को बताना है सबी लोग वीडियो को like कर दें और जिन भी साथियों ने अभी तक दोस्तो सेल्फ study classes डाउनलोड नहीं किया वो app को जरूर डाउनलोड कर लें और जिन भी साथियों को अभी भी कोर्स में एड़िसल लेना है TGT PGT वाले साथि वो ले सकते हैं आराम से बहुत अच्चा अध्यन कर सकते हैं अभी आप मातर दश्रण 99 में एडविसन ले सकते है दोस्तो इस rewrite में आप बहुत अच्छा अध्यन कर सकते हो निहारक की रचना किस्ने की उत्तर चला जाता है महादेवी बर्मा यानि की एक नम्मर आपका बिल्कुल शही है है ना 1907 में जन्म हुआ था दोस्तो महादेवी जी का यामा के लिए ने ग्यानपीट प्रोषकार भी मिला था है ना रहस्वाद से प्रभावित मानी जाती है बोध धर्म से प्रभावित मानी जाती है है ना और नरेश मेता को ग्यानपीट प्रोषकार किस रचना के लिए मिला किस रचना के लिए मिला ग्यानपीट प्रोषकार आपको बता होगा दोस्तो सबसे पहले हिंदी में चिदंबरा के लिए ग्यानपीट प्रोषकार मिला था सबसे पहले चदंब्रा की रेचनाकार कौन है तो पनत जी माने जाती चदंब्रा के हैं अब नर्ष मेतागो ग््यानपीट प्रुसकार किस रेचना पर प्राप्त हुआ महाप्रस्ता शमपूर रेचनाकार में बन पाकी सुनों या प्रसंशाइ की एक रात के लिए और सबी ल माना जाता है नाटक में कितने रसों का परिपाक माना जाता है ये कोस्चन तो आप से कई बार पूछ लिया गया है फिर भी आपको उत्तर बताना है नाटक में कितने रसों का कितने रसों का परिपाक माना जाता है दो दस साथ या फिर आठ नाटक में कितने रसों का परिपाक माना जाता है इसका उत्तर सभी लोगों को बताना है कितने रसों का अच्छा अंसर आ गया सभी लोगों ने बताया कि ओले सर नाटक में आठ रसों का परिपाक माना जाता है चार नमबर आपका बिल्को सही है बैसे भी आपने पढ़ा है कि सर भरत मुनी ने आठ रस ही माने है कितने माने है आठ रस ही माने है ठीक है तो यहां पर आपका राइट अंसर आठ है काल क्रम अनुसार इनमें सबसे पुराने लेखक कौन है सरदार पूर्ण से किसोरिलाल गोश्वमी भारतिंदु अरिस्चंद या फिर स्याम सुन्दर दास बताएं काल क्रम के अनु क्या हो जाएगा आप लोगों का काल क्रम अनुसार इनमें से शबसे पुराने लेखक कौन है कौन है सबसे पुराने लेखक और सिधा आंसर जा रहा है सभी लोगों का जा रहा है भारतिंदुहरिस्चंद की ओरросारा है सबी का हरिस्चंद जी है भारतिंदु जी है सबसे पुराने है ना तो इनका आपका जो तीन नमबर है वो बिलकूर शाहिए तीन नमबर जिनों ने बताया बिलकुँ सही नागर जुन द्वारा रचत मच्छवारों के जीवन पर आधारत रचना कौन सी है दोस्तों मच्छवारों के जीवन पर आधारत रचना कौन सी है उपन्यास बताना है कौन सा उपन्यास है वो जो मच्छवारों की जीबन पर आधारित है बूंद और समुद्र है बरण की बेटे सागर लहने और मनों से आपे डूब है ना इन में से आपको चैन करना है सबी लोग वीडियो को लाइक कर दे एक बार और जिन भी साथियों को अभी एडविसल लेना वो एडविसल अभी भी ले सकते निचोड किलासें आपकी चर रही है TGT PGT में स्पेशल क्या है हिंदी साहित का स्पेशल क्या है ऐसी निचोड किलासें 2.30 पर चलती है रोज है ना नागर्जन द्वारा रचित मचवारों के जीवन पर आधारत जो रिचना है दोस्तो वो कौनसी है वरुन के बेटे वरुन के बेटे है ना वरुन के बेटे ये बी नम्मर आपका बिल्कुर सही हो जाएगा वरुन के बेटे राइट आंसर हो जाएगा यहां पर मचवारों के जीवन पर मचवारों के तब आपका right answer जाता है दोस्तो बरून के बेटे बरून के बेटे यानि की B number है ना मचछवारों के जीवन पर आधारत वताना था बी नमर आपका यहाँ पर right answer है अंगला है महाकाल उपन्यास के लेकक कौन है महाकाल उपन्यास के लेकक कौन है बताये आमरतलाय हैं, आमरतलाल लांगर हैं, विश्नु प्रभाकर हैं या पर उदाय संकर भट्टे हैं, बताएं महाकाल उपन्यास के लेका कौन है जल्दी से आपको चेन करना है और यहां पर महाकाल उपन्यास के लेका का आपको वताना है और महाकाल जो उपन्यास है, वो उपन्यास किसका है, अमरतलाल लांगर का है या पर दोस्तों बिश्णु प्रभाकर या उदाय संकर भट्टे हैं यहां पर सीधा उत्तर आपका जाता है दोस्तों अमरतलाल लांगर है ना, अमरतलाल लांगर यानि कि आपका जो टू नम्मर है वो बिल्कुल सही है है ना अब आपको बताना है सागर लहरें और मनुष के रचनाकार कौन है जल्दी से बताओ सागर लहरें और मनुष के रचनाकार कौन है महाकाल उपन्यास के लेका कमरत लाल नांगर है यानि बी नम्मर आपका विल्कुश सही है यहां पर तो ठीक है आपको बताना है सागर लहरें और मनुस्थ से यह इसकी रचनाकार कौन है पटाक से बताएं देज विवाजन की तराजदी की सुपन्यास में वरने थे सागर लहरें और मनुस्थ के रचनाकार कौन है यह बताओ पहले तो और यहां पर तीन सु निन्यानमे में आपसे क्या पूँचा गया था इसमें आपसे दोस्तो नागर जुन द्वारा रचित पूँचा गया था है ना और आपको पता है कि सागर लहरें और मनुस्थ यह किसका है यह उदैसंकर भट्ट जी का है है ना उदैसंकर भट्ट का देज विवाजन की तराजदी किस उपन्यास में वरने थे देज विवाजन की तराजदी जल्दी से बताओ देज विवाजन की तराजदी किस उपन्यास में वरने थे और आपका सीधा उत्तर जाएगा जूटा सच जूटा सच इसकी रचनाकार कौन है यह सपाल जूटा सच यह सपाल यह सपाल आपका सही है तीन नमबर आपका बिल्कूर सही हो जाएगा ठीक है बहुत बढ़िया अंगला कौस्चन इन वेसी कौन सा उपन्यास भीस में साहनी द्वारा रचित नहीं है तो बताएं कौन सा उपन्यास भीस में साहनी द्वारा रचित नहीं है जहरों के कड़ियां बसंति या फिर पीडियां कौन सा उपन्यास भीस में साहनी द्वारा रचित नहीं है भीस में साहनी द्वारा रचित नहीं है वो बताना है लाइक जरू कर दें एक बार जरोके नहीं है कडिया नहीं है बसंती नहीं है या फिर पीडिया नहीं है इन मैंसे कौन सा उपन्यास भीस में साहनी द्वारा रचित नहीं है इसका उत्तर आपको बताना है और इसमें आपका बिल्कुल शही आंसर आया है पीडिया बहुत बढ़िया पीडिया यह भीस में साहनी का नहीं है प्रेम चंद का कौन सा कहानी संग्रह नहीं है दोस्तों प्रेम पच्चीसी प्रेम द्वादसी मुहबत की राहे या फिर सब्त सरोज कौन सा कहानी संग्रह प्रेम चंद का नहीं है बताएं कौन सा कहानी संग्रह प्रेम चंद का नहीं है इसका उत्तर आपको बताना है सबी लोग बताएंगे उत्तर क्या हो जाएगा प्रशने किरमांक 403 आपको बताना है कौन सा कहानी संग्रह प्रेम चंद का नहीं है किसका उत्तर आने चाहिए और सबी लोगों ने आंसर बताया है कि सर महबत की राहे तो ये सी नमबर आपका बिलकुट शही है, सी बिकल्प आपका राइट आंसर है, गुंडा कहानी प्रसाद के किस कहानी संग्राय में संक्लित है, इसका उत्तर आपको बताना है, इंद्रजाल आकास दीप पृतीध्वनी या फिर आंधी गुंडा कहानी संग्रह कहानी प्रिसाद की किस कहानी संग्रह में शंकलित है प्रश्न किरमांक 404 में इंद्रजाल में है क्या है ना आकास दीप में है तो बिल्कुल सही आंसर है मुली सर इंद्र जाल टिक कर दो मैंने इंद्र जाल लगा दिया गुंडा कहानी इंद्र जाल कहानी शंग्रे में दोस्तो संग्रीत है अंगले क्वेस्चन क्यों हम बढ़ेंगे अंगला क्वेस्चन देखेंगे बाल मुकंद गुप्त ने किस बर्स में प्रताप नारान पर ह हिंदी का प्रथम संसमरण इन्हों ने लिखा था ये question पूछा जाता है दोस्तों कि हिंदी का प्रथम संसमरण बाल मुकंद गुप्त ने लिखा था प्रताप नाराण मिस्तर पर तो किस तन में लिखा था ये question आया हुआ है पिछले एक्जामों में बाल मुकंद गुप्त न किस बर्स में प्रताप नारायन मिस्तर पर दोस्तों हिंदी का प्रतम संसमराल लिखा था 1910 में 1948 में 16 में या पर 1907 में 405 का उत्तर सभी लोगों को बताना है और जिनों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया वो लाइक जरूर करें लाइक सभी को करना है औस जिन भी साथियों को मॉडल पेपर पर दोस्तों मॉडल पेपर ले सकते प्रेक्टिस के लिए जिनको दोस्तों टैस्ट सीरिज लेनी है 3000 प्रश्णों कि वो टैस्स इरिज ले सकते हैं जिनको संस्कृट बाला सिलेबस के अनुसार कोर्स लेना है तो recorded वीडियो वो उसमें आपको मिल जाएंगे संस्क्रिट बाले भी और जिनको हिंदी साहित का दोस्तो संपूर कोर निचोड कोर्स टेस सीरिज लेनी है तो यह कोर्स है 1099 में जिसमें आप एड़ भी सल ले सकते हैं और यहां लिया के घुंगरू यह 406 का उत्तर आपको बताना है कनया लाल मिस्र प्रभाकर हैं है ना कनया लाल मिस्र प्रभाकर कनया लाल ओज़ा कनया लाल माने कलाल मुंसी या फिर सोहन लाल दोवेदी बताए बाजे पाए लिया के घुंगरू के लेखक कौन माने जाते हैं इसका उत आपको चेहन करना है शबी लोग बताएंगे अच्छा कॉस्चन है कनया कनया का चक्कर है देखते हैं कौन कनया बनता है अब कौन का अंसर सही आता है और बहुत सारे लोगों ने अंसर सही बताया है उन्हें सर कनया लाल मिस्त्र प्रिभाकर है ना ये नम्मर आपका अंसर हो जाता है इनमे से कौन सी किर्ती संस्मरण बिधा की नहीं है कौन सी किर्ती संस्मरण बिधा की नहीं है पत के साती हम हसमत लोट आउधार या फिर मित्र शंबाद कौन सी रचना संस्मरण बिधा से संबंदित नहीं है इसका उत्तर आपको लिखना है चार बिकल्प कौन सी किर्टी शंस्मरण विधा की नहीं मानी जाती पत्के साती हम हसमत लोटाउधार या फिर मित्र संबाद प्रश्ण किरमांक 407 और 407 में नहीं मानी जाती पूछा गया आप से तो नहीं मानी जाती में बहुत सारे लोगों ने आंसर बिलकुर सही बताया है मित्र संबाद यानि चार नंबर चार नंबर मित्र संबाद आपका बिलकुर सही है वेरी गोड आंसर अंगला कोस्चन देखते हैं दोस्तो आप प्रवासी की आत्राएं नामा किर्टी के रचनाकार कौन है आप प्रवासी की आत्राएं एक किर्टी किसकी है इस किर्टी के रचनाकार कौन है बताएं आप प्रवासी की आत्राएं डाक्टर नगेंदर दोस्तो ह सबी लोग लाइक जरू करते जाएं दोस्तों ये सेसन अपना रोज 9 बजे होता है रोज 9 बजे हम अभ्यास करते हैं पता नहीं कौन सा प्रस्ण एक्जाम में आपके आ जाएं इसलिए दोस्तों अभ्यास करना बहुत जरूरी है आप रवासी की आत्राएं नामाग कृती के रिचनाकार कौन है डाक्टर नगेंदर हैं क्या है ना या फिर दोस्तों अभी मन्यू अनन्त हैं धरंबीर भारती या फिर कनया लाल नंदन बहुत सारे लोगों ने आंसर आ गया है सभी का आ गया है कि सर ये जो हैं ये डाक्टर नगेंदर हैं है ना बिलकुश है आंसर प प्रिंसाब बेल्स की भारत यात्रा का बिस्त्रित ब्योरेवार वर्नन इवराज की यात्रा सीड़ सक से किस ने किया। इवराज की यात्रा नाम से प्रश्न किरमांग 409 और 409 में इवराज की यात्रा नाम से बहुत सारे लोग आंसर बता रहे हैं। प्रिंसाद ने और तीन नमर आपका बिल्कुश चाहिए। निर्मल बर्मा का यात्रा संस्मंट चीडों पर चांदनी आधारे थे दोस्तों। यहाँ पर आपके लिए फिरी टेस्ट सीरिज भी होती है और जिनको पैड टेस्ट सीरिज लेनी है वो पैड टेस्ट सीरिज भी ले सकते हैं दोस्तों। निर्मल बर्मा का यात्रा संस्मंट चीडों पर चांदनी आधारे थे तो किस पर आधारे थे बहुत बढ़िया अंसर आपको लोगों ने लगाया है यूरोप प्रवास पर आधारे थे यानि कि आपका जो सी नम्मर है वो बिल्कुश सही है यूरोप प्रवास पर आधारे तीन नमर राइट आंसर गालेब चूटी सराब किसकी आत्म कथा है गालेब चूटी सराब किसकी आत्म कथा है मुद्रा राक्षस की कमले स्वर की मोहार राकेस या फिर रबेंद्र कालिया गालेब चूटी सराब की रिचनाकार कौन माने जाते हैं और ऐसे कितने हमारे साती है जिनने अभी तक Self Study Classes का एप डाउनलोड नहीं किया एप को जरूर डाउनलोड करें है ना और गालिब छूटी सराव ये आपको बताना है सबी लोग बताएंगे गालिब छूटी सराव इन मैंसे किसकी आत्म कथा है और उत्तर आपका सीधा चला जाता है दोस्तो क्या चला जाता है रबिंद्र कालिया रबिंद्र कालिया यानि की चार नमर आपका बिलकु सही है रबिंद्र कालिया आपका राइट आंसर है अंगला क्वेस्चन है मैं बोरिसा इल्ला किसकी रचना है मैं बोरी सा इल्ला किसकी रचना है नामिका की महुआ माजी मेतरई पुस्पा या फिर दोस्तो रबिंदर कालिया मैं बोरी सा इल्ला किसकी रचना है किसकी रचना माने जाती है मैं बोरी सा इल्ला कि रचनाकार कौन है बहुत अच्छा प्रस्ण है दोस्तो बोरी सा इल्ला ब द देखते कौन-कौन सही बतारह मैं ,oooo 400 बारा 412 का आंसर सभी को बताना है और रायट आंसर आपका जाता है दोस्तों बोरी में भर या भरना बोली सर हमें, बोरी में भरना क्या महुआ जानते निया महुआ महुआ का पेड आपने देखा होगा मہुआ आते हैं तो ये महुआ हमें बोरी में भरना है बोरी बोरी में भरना है महुआ तो बोरी से बोरी सा इला और दोस्तो महुआ माजी यानि कि टू नमर आपका बिलकुँ सही है इन मैसे नई कहानी आंदोलन की प्रारंब करताओं में कौन नहीं है नई कहानी आंदोलन नई कभीता आंदो दोस्तो चवी लोग बताएंगे मोहन राकेश इनमें नई कहानी आंदुलन के प्रारंब करताओं में इसे कौन नहीं है वो बताएंगे और शही आंसर क्या होगा महुआ माजी नई कहानी आंदुलन के प्रारंब करताओं में कमलेस्वर राजंद्रियादव ग्यान रंजन या या फिर मोहन राकेश और बिल्कुट सहाई आंसर आगया सभी लोगों का इसका टिक लगा दो तीन नमबर सी नमबर आपका बिल्कुट सहाई है नाचो बहुत गोपाल की नाईका कौन है नाईका कौन है मिरनालनी, बुद्या, निरगुनिया या फिर सिलिया नाचो बहुत गुपाल इसके रचनाकार भी आपको बताना है इसके रचनाकार कौन है नाचो बहुत गुपाल इसके रचनाकार कौन है और इसकी नाई का कौन है बताइए दो कौस्चन आपके सामने है नाचो बहुत गुपाल इसकी नाइका कौन है नाचो बहुत गुपाल की और सबी लोगों ने बिल्कु सही आंसर बताया है इसकी नाचो बहुत गुपाल की नाइका है निर्गुनिया कौन है निर्गुनिया है निर्गुनिया यानि तीन नम्मर आपका बिल्कु सही है सी नम्मर आपने जिस जिनों ने भी सी बताया है उनका निर्गुनिया बिल्कु सही है नाचो बहुत गुपाल की रचनाकार कौन है जल्दी से पटापट लखना है निर्गुनिया आपका सही हो जाएगा एह पतबंदू था उपन्यास के लेका कौन है बहुत बढ़िया गुपाल है ना बेरी गुट यहां पर बताना एह पतबंदू था उपन्यास के लेका कौन माने जाते हैं एह पतबंदू था उपन्यास के लेका कौन है और यहां पर आपका राइट आंसर क्या है नरेश महता है बिबे की राए हैं है ना या फिर दोस्तों स्रीलाल चुकले या राजेंद्र अवस्थी, एह पतबंदू था, बहुत बढ़िया, बैरी गोड आंसर, है न, आंसर आ गया है, नरेष महचा तीक है नाचो बहुत गुपाल अमरतलाल लांगर का है वेरी गौड है ना यह पतबंदू था यह उपन्यास के लेखा के कौन नरेश महता है नरेश कैसे बन गया बोले सर यह तो पतबंदू था यह नरेश कैसे बन गया रंगदे वसंती चोला नाटक के रचना कार कौन है रंगदे वसंती चोला नाटक के रचना कार कौन माने जाते हैं रंगदे बसंती चोला नाटक की रचनाकार कौन माने जाते हैं इसका उत्तर आपको बताना है चार बिकल्प आपके सामने हैं रंगदे बसंती चोला नाटक की रचनाकार आपको बताना है और बहुत बढ़िया आंसर देखते हैं कौन-कौन सही बता रहा है आंसर और बहुत स में सायनी का है सी नमर आपका बिलकुर शही है बिलकुर राइट आंसर भारतेंदु कालीन किसे उपन्यास से आधुनिक्ता की सुरुवात मानी जाती है भारतेंदु कालीन किस उपन्यास से आधुनिक्ता की सुरुवात मानी जाती है वह कौन सा उपन्यास है जिससे आधुनि परिक्षा गुरू सौजान या फिर चंद्रकांता बताएं जल्दी से भारतेंदु कालिन के सो पन्यासे आदुनिक्ता की सुरुआत माने जाती है अच्छा कोस्चन है और सभी लोगों ने बताया है इसले इसमें परिक्षा गुरू लगा दो परिक्षा गुरू मैंने लगा दिया 1882 का है यह ना निवासदास का है स्री निवासदास का वेरी गौड अंगला कोस्चन देखो मादा कैक्टस नाटक के लेका कौन है मादा कैक्टस यह नाटक किसका है दोस्तों मादा कैक्टस ये नाटक भी कई बार पूचा गया मादा कैक्टस नाटक की रचनाकार कौन माने जाते हैं मादा कैक्टस नाटक की रचनाकार कौन माने जाते रांगी रागव लच्मी नाराण लाल हरी कशन प्रेमी या फिर जै संकर प्रिसाद मादा कैक्टस नाटक के रचनाकार कौन है और उत्तर है यहाँ पर क्या बताया आप लोगों ने आप लोगों ने उत्तरचेन किया है इसर लच्छवी नारण लालग यानि कि वी नमबर जो है मादा कैक्टस नाटक के रिचनाकार लच्मी नारण लाल है वेरी गोड आंसर बहुत बढ़िया यदि प्रेम ही जीवन का सत्य है तो संसार जौला मुखी इसका संबंद किस्से है चंद्रगुप्त कारने लिया द्रफ्सौमनी कौमा चंद्रगुप्त अलका या सिसकंद गुप्त बसंत सेना तो बताएं ये कथन आपसे है दोस्तों ये संबाद जो है ये किसका किस्से है यदि प्रेम ही जीवन का सत्य है तो संसार जौला मुखी आज ही अपने पड़ा था नाटक में देखते हैं कौन बता पा रहा है इसका सही उत्तर यदि प्रेम ही जीवन का सत्य है तो संसार जौला मुखी ये बताना है पताएं कौन कौन बता रहा है और बहुत बढ़िया अंसर आया है किसर इसका उत्तर ही आपको लगाना है तो आप ये नंबर लगा दो ये नंबर आपका यहाँ पर बिल्कुस सही हो जाएगा दोस्तो चंद्रगुप्ति से कारनेलिया का एक अथन है एक नंबर राइट आंसर है ठीक है अब यहाँ पर द पड़ा है अंधायोग भी क्या काई किसरेणी में आ तक गीती नाट की अब आपको बताना है कि इसके रचनाकार कौन है अंधायोग के अंधायोग के रचनाकार कौन माने जाते हैं इसका आंसर सभी लोग बताएंगे एक बार वीडियो को लाइक जरू कर दें दोस्तो अप ले सकते हैं मात्र 1999 में निचोड किलास में ले सकते हैं हिंदी TGT PGT special किलास में है ना गीती नाट अंधा यो किसकी रचना है तो आपने बिल्कु सही बताया धरम बीर भारती आसाड का एक दिन में किसका भाव भीना और प्रेम प्रेम विभोर ब्यक्तित तो भरता है दोस्तो बतायें असाड का एक दिन में किसका भाव भीना और प्रेम प्रेम विभोर ब्यक्तित तो भरता है किसी का नहीं अंभिका का मलिका का या काली दास का किसका भरता है असाड का एक दिन इसके रचनाकार कौन है इसके रचनाकार भी आपको बताना है असाड का एक दिन की रच ये चैन करना है और इसके रचनाकार भी बताना है दो कॉस्चन आप से पूछ लिए गए तो आपने बता दिया है बिलकुश सही आंसर बुरे सर्ट किसका भाव भीना और प्रेम विबोर व्यक्तित्तों का उबरता है तो वह है मल्लीका का किसका मल्लीका मल्लीका का यानि की भ भाव बिभोर प्रेम माय है ना तो ये मल्ली का भी ची नम्मर आपका सही हो जाएगा यहां पर और आपको पता है कि इसके रचना कार कौन है वो भी आपको कमेंट में लिखना है आपने सही उत्तर बताया है असाड का एक दिन हैरी गोड मोहन राकेश का है दोस्तों मोहन राक की कौन सी रचना नहीं है छोटे छोटे ताज महल असाड का एक दिन अंधेरे बंद कमरे और लहरों के राजहंस कौन सी रचना मोहन राकेश की नहीं है कौन सी रचना मोहन राकेश की नहीं है इसका उत्तर सभी लोग बताएंगे उत्तर क्या हो जाएगा कौन सी रचना मोह अचरण की सब्यता निबंद के लेक कुंझे आचरण की सब्विता ये किसका निबंद है चंद्रधर सर्मा गुलेरी का अध्यापक पूर्ण सेंका स्याम सुन्दर दास का या फिर बालमकुंद गुप्त का बताएं शबी लोग आचरण की सब्विता निबंद के रचनाकार कौन माने जाते हैं ये आपका प्रशन है और आपने बहुत बड़ी आंसर बताया है कि सर आचरण की सब्विता के जो रचनाकार है ये जो निबंद है ये निबंद है दोस्तों किसका अध्यापक पूर्ण सेंका अध्यापक पू वो बिल्कुर सही आंसर है बी नम्मर आपका राइट आंसर हो जाएगा अंगला कोश्चन आठबा सर्ग किसका नाटक है यह बताना है आपको आठबा सर्ग किसका नाटक है जैसेंकर पिरसाद का भारत एंदू हरिस्चंद का सुरेंद बर्मा का या फिर बाल मुकुंद गु आठबा सर्ग किसका नाटक है इसका उत्तर आपको लिखना है और आठबा सर्ग दोस्तों बहुत बढ़ी आंसर है शबी लोग बताएंगे उत्तर क्या हो जाएगा आठबा सर्ग सुरेंद बर्मा आठबा सर्ग सुरेंद बर्मा जो आपने बिल्कुर सही आंसर बताया ती इस आरी चीज़ें आपको पढ़नी है प्लस रिकॉर्डेट कोर्स पढ़ना है तो अभी आपको सेल्प इस्टडी किलासे से एप डाउनलोड करना है ठीक है अभी डाउनलोड करिए और दोस्तो आज ही एड़ीशन लेकर कि अध्यान करिए अध्यान आपके लिए बहुत दूरी है इसमें आपको लगबाग दोस्तो इस 1999 के कोर्स में आपके लिए दोस्तो 2000 प्लस कोस्टन की टेस्ट मिलेगी टेस्ट मिलेंगे टॉपिक वाइस है ना विस्तर तद्यन मिलेगा टेस्ट ट्रेक वाले वीडियो मिलेंगे डाउट्स वाले वीडियो मिलेंगे निच रातियों को अभी कोर्स में एड़ी सल लेना है अभी ओफर है तो अभी ओफर का लाव लेते हुए दोस्तों एड़ी सल लें अपना अध्यन करें अपने मित्रों तक सेयर करते रहें राम मिलन जी मोहे तनूप जी आसा जी ठीक है और ललिता जी जितेंद्र जी बीनू जी और प्रेसु जी, उदै जी, मुकेश जी, दीक्छान्त जी, रीता जी, सरोज जी, संजा यादव जी, मनीशा जी, रजनी जी, तनू हेमानी जी, सभी सात्यों को धनवाद, सभी साती वीडियो को लाइक करते रहें, एप को डाउनलोड कर लें, एप में जाकर की रेटिंग भी आप लोग दे सकते हैं, एप आपको कैसे लगा, आपको किस प्रकार से मददगार हो रहा है, वो आप एप में पेले स्टोर में जाके एप में रेटिंग दें, बहाँ पर एक कमेंट आपका जरूर देखना चाहिए, किसर हमें भी अच्छा लग रहा है, आपका जो एप है, है ना, तो भहीं आपका एक कमेंट जरूर देखना चाहिए, तो और दोस्तो मैं देखता हूँ कि बहाँ पर किस किस ने कमेंट किये हैं, किस किस को अच्छा लग रहा है, है ना, और दोस्तों आपको रिवियू जरूर देना है सेल्फ इस्टरी किलासे से अप पर जाकर के प्लेश टोर में जाकर के ठीक है बिलकोल है ना दीक्छा, दार्सू, हरियौम जी, रागनी, गीता जी, नीरच जी, डॉली जी और सभी सातियों को धनवाद, अजय कुसवाह, हैमलत जी, सपना जी, पुसपा जी, मनीशा, राम जी, नीरत जी, सशी जी, जितेंद्र, रामलाल जी, ठीक है, सभी सातियों को धनवाद, शनजय, पातक जी, और निभे जी बहुत बढ़िया रेखात रपाटी जी बिवेक यादव जी धनवाद धनवाद सभी सातियों को ठीक है बहुत बढ़िया जै हिन दस बजे दोस्तों एकजाम पर पर किलास होगी उसको जरूर अटेंड